पहले हम आपको वीडियो दिखाते हैं, फिर एडिटिंग करना सिखाएंगे।
मस्त नजरों।
तो ये थी वो वीडियो। अगर आपने पहले कभी भी कोई वीडियो एडिटिंग ऐप नहीं चलाया है तो भी आप आसानी से वीडियो एडिट कर पाएंगे। उसके लिए आपको वीडियो को ध्यान से देखना पड़ेगा, हर तरीके से वीडियो को एक्सप्लेन किया है। और अगर आपको वीडियो साफ नहीं दिख रहा है तो आप वीडियो क्वालिटी बढ़ा लीजिए, उसके बाद वीडियो एकदम क्लियर दिखने लगेगी। तो लेट्स गो। तो मैंने kinemaster ओपन कर लिया है। उसके बाद आपको क्रिएट एंड न्यू पे क्लिक करना है। यहाँ से जो साइज लेना चाहते हैं इंस्टा रील के लिए, ये नाइन रेशियो सिक्सटीन है, इसको ले सकते हैं रील्स या शॉर्ट के लिए। तो मैं ये यूट्यूब वीडियो का साइज रखूंगा। उसके बाद यहाँ से नेक्स्ट पे क्लिक, तो यहाँ से इसे क्रॉस कर देता हूँ। यहाँ मीडिया पे क्लिक करना है। मैंने एक ब्लैक कलर का फ़ोटो सेव कर रखा है तो मैं उसे सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसे मैं बड़ा कर देता हूँ। इस तरीके से खींच के जितने भी सेकंड का रखना चाहते हैं वहाँ तक इसे खींच दीजिए। उसके बाद आपको एक सॉन्ग ऐड कर लेना है। तो यहाँ ऑडियो पर क्लिक करेंगे और मैंने जो डाउनलोड किया था तो उस फोल्डर में जाता हूँ। देखिए ये रहा फोल्डर और यहाँ डाउनलोड और उस सॉन्ग को सिलेक्ट कर प्लस के बटन पर क्लिक करके ऐड कर लूँगा। देखिए यहाँ से क्रॉस कर दीजिए। तो मुझे ये सॉन्ग यहाँ से चाहिए, वहाँ से मैं इसे कट कर लेता हूँ। तो उसके बाद यहाँ पर मैं आऊँगा और यहाँ से सॉन्ग पर क्लिक करूँगा। उसके बाद देखिए यहाँ से नीचे आइए और यहाँ से स्प्लिट ट्रिम एंड स्प्लिट कैंची वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से स्प्लिट एंड प्ले हेड इस पर क्लिक करेंगे। दो पार्ट हो गए इसके। उसके बाद ये जिस पार्ट को हटाना है उसे मैं उस पर सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से डिलीट कर दूंगा और इस पर मैं इसे दबा के इसे खींच के यहाँ स्टार्टिंग में ले आऊँगा। अब देखिए जो ब्लैक लाइन है वो ज़्यादा हो रही है तो इसको हम कम कर लेंगे, जहाँ तक सॉन्ग है वहाँ तक कर लेते हैं। अब हमें यहाँ टेक्स्ट ऐड करेंगे। तो मैंने गाना सुन लिया है पहले से ही, आप भी सुन लीजिए। मैं आपको ये गाना सुनाऊंगा नहीं क्योंकि मेरे वीडियो में कॉपीराइट क्लेम आ जाएगा, इसलिए मैं आपको प्ले नहीं करूँगा, लेकिन आप सुन के उस हिसाब से टेक्स्ट लिख लीजिए। तो मैं इसे सुन लेता हूँ थोड़ा। तो ये जो गाना है ना वो मस्त नज़रों से अल्लाह बचाए ये वाला है। तो मैं गाने के हिसाब से lyrics टेक्स्ट लिख लेता हूँ। तो पहले उसके लिए आपको लेयर पे क्लिक करना है, यहाँ से टेक्स्ट, यहाँ पे स्टार्टिंग में लिखूँगा मस्त, ओके। उसके बाद आपको यहाँ डबल ए लिखा है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से कोई फ़ॉन्ट ले लेना है अच्छा सा। तो मैंने ये पहले से फ़ॉन्ट डाउनलोड कर रखे हैं। अगर आप में ऐड नहीं है kinemaster में तो आप किसी वीडियो को देख के यूट्यूब से ऐड कर लीजिए अच्छे से फ़ॉन्ट, या फिर कोई और फ़ॉन्ट ले लीजिए। तो फिलहाल मैं इसको लूँगा और यहाँ से ओके कर दूँगा। इसको मैं थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ से देखिए इन एनिमेशन पे क्लिक करना है, यहाँ से पॉपअप ओके। जो हमारा काम था एनिमेशन और एनिमेशन का वो हमने कंप्लीट कर लिया, क्योंकि एनिमेशन ऑल टेक्स्ट पे ये अप्लाई हो जाएगा। जहाँ से कट करोगे तो ऑटोमेटिकली उस पर अप्लाई हो जाएगा। तो यहाँ से मैं यहाँ तक इसे कट करूँगा। उसके बाद मैं टेक्स्ट यहाँ तक मस्त रखूँगा, इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ से यहाँ से स्प्लिट। अब यहाँ से मैं सॉन्ग सुन के टेक्स्ट लिखूँगा, यहाँ पे आके फिर से स्प्लिट करूँगा और इसके बाद इस टेक्स्ट पे क्लिक करूँगा और इसमें लिखता हूँ। तो उसके लिए आपको यहाँ एडिट पे क्लिक करना है, नज़रों से ओके करूँगा। अब देखिए आपको शुरू से स्टार्टिंग से सुना के दिखाता हूँ।
इसको मैं पहले पूरा कर लेता हूँ इस तरीके से खींच के। जहाँ से मुझे कट करना है वहाँ से मैं कट कर लूँगा। तो जल्दी से मैं कर देता हूँ। अभी मैंने सिर्फ इसको स्प्लिट किया है, अभी मैंने टेक्स्ट नहीं लिखा है। जहाँ जहाँ से मुझे कर, जहाँ जहाँ से मुझे टेक्स्ट लिखना था वहाँ वहाँ पर मैंने इसको स्प्लिट कर लिया है। अब मैं जैसे कि अब देखिए यहाँ पर मैंने दो टेक्स्ट तो लिख लिए मस्त नज़रों से। अब देखिए इस टेक्स्ट पे क्या लिखना है, अल्लाह। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, इस पर एडिट पे क्लिक करूँगा, इस तरीके से ऐड हो गया। अब उसके बाद यहाँ से सुन के इस तरीके से मैं सारी स्प्लिट पे लिख देता हूँ जल्दी से। तो मैंने ये पूरा टेक्स्ट लिख लिया है, आपको दिखाता हूँ। अब आप लेयर में आना है, लेयर में आने के बाद स्टिकर में आना है। आपको पहले से ही स्टिकर ऐड कर रखे हैं, तो आपको देखिए डेकोरेटिव डिवाइडर्स, इस पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको इसको ले लेना है और इसको हम थोड़ा बड़ा कर देंगे इस तरीके से। देखिए यह स्टिकर पहले से ऐड नहीं है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, लेयर पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे स्टिकर पे इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे डेकोरेटिव, इसमें से आपको यहाँ नीचे आना है, नीचे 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 आना है, नीचे देखिए ये रहा डेकोरेटिव डिवाइडर्स, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से इसे इंस्टॉल कर लेंगे। तो इस तरीके से आप ऐड कर लीजिए। इसको यहाँ पर सही से सेट कर लेता हूँ इस तरीके से। अब आपको क्या करना है, चलिए मैं एक बार प्ले करके देखता हूँ। उसके बाद आपको लेयर में आना है, उसके बाद स्टिकर, माय ब्लॉग, और यहाँ से इस फ्लावर को ले लेंगे और इनको यहाँ छोटा करके यहाँ पर लगा देंगे। मैं इसको थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ इस तरीके से, और उसके बाद इस फ्लावर को यहाँ सेट कर लेता हूँ। फ्लावर को सेट कर लिया और इसका जो साइज है ना, इसको ये लेयर का, इसको पूरा यहाँ तक कर देता हूँ। इसको यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से इसे कॉपी कर लेंगे, मतलब डुप्लीकेट कर लिया मैंने, और इसे उठा के यहाँ पर ले आएंगे। इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं, इसको भी कर देता हूँ। अब प्ले करता हूँ। ये थोड़ा मेरा ज़्यादा दूर चला गया, इसको थोड़ा पास में ले आते हैं। तो देखिए इतना हमने काम कर लिया। अब इसके बाद आपको लेयर पे आना है, यहाँ से इफेक्ट, यहाँ से मैं इस वाले पिक्सल स्लिप इफेक्ट को लूँगा। देखिए रहा पिक्सल स्लिप। यहाँ से अगर इसको अगर आपके में पहले से ऐड नहीं है तो आप यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद आपको यहाँ पर सर्च कर लीजिए, स्पेलिंग देख लीजिए पिक्सल। तो देखिए ये यहाँ स्टार्टिंग में आ रहा है। तो इस तरीके से आप इसे क्लिक करके इसे आप इंस्टॉल कर लीजिए। तो ये मैंने इफेक्ट ले लिया। तो ये लेयर को मैं स्टार्टिंग में ले लेता हूँ यहाँ इस तरीके से, ये आ गया। अब मैं इस लेयर पे क्लिक, अब मैं इस इफेक्ट पे क्लिक करूँगा और इसे ना मैं लास्ट में यूँ इस तरीके से लेके छोड़ देता हूँ। अब उसके बाद यहाँ पे ये की पे क्लिक करना है, और उसके बाद आपको यहाँ पर इस तरीके से आना है, इस तरीके से खींच के ये पिक्सल स्लिप पे देख रहे हैं ना, यहाँ लास्ट में आ गया मैं ये। अब इसको पकड़ के ना इस इफेक्ट को इस तरीके से लास्ट में ले आना है आपको, बस, और यहाँ से ओके कर देना है। अब देखिए ज़रा हुआ ना कमाल का। इसे इफेक्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ से डुप्लीकेट कर लेंगे। कहाँ गया डुप्लीकेट हो गया, हाँ ये रहा, और इसको आगे ले आते हैं। अगर आप एक दो बार और लगाना चाहते हैं तो इनको थोड़ा छोटा कर लेता हूँ मैं यहाँ तक, और फिर से इसको डुप्लीकेट कर लेता हूँ, डुप्लीकेट, इससे मेरा ये तीन बार हो जाएगा। उसके बाद इसको थोड़ा छोटा करूँगा और इसको भी मैं यहाँ से डुप्लीकेट कर लेता हूँ, जिससे मेरा चार बार हो जाएगा। तो ये यहाँ तक हो गया, इसको थोड़ा पास में ले आता हूँ। तो चलिए मैं आपको प्ले करके पूरा दिखाता हूँ। सबका कलर हमने वाइट ही रखा है, तो आप भी वाइट ही रखना। अब इसको यहाँ से एक्सपोर्ट कर लेंगे, ये वाला बटन है, इस पर क्लिक करेंगे, एच डी सात सौ बीस पे, और सेव कर लेंगे। तो ये सेव हो रही है, तो वीडियो सेव हो चुकी है। अब चलते हैं बैक। अब आपको दूसरे ऐप की ज़रूरत पड़ेगी, उसका नाम है नॉट वीडियो। इसे आप डाउनलोड कर लीजिए, गूगल प्ले स्टोर से कर लीजिए। तो इसको ओपन करेंगे और आप यहाँ पर न्यू प्रोजेक्ट, कुछ इस तरीके से इंटरफेस आता है। आपको देखने में थोड़ा अजीब सा लग सकता है, लेकिन बहुत ईजी है। मैं जैसे करूँगा आप ठीक वैसे ही वैसे करते जाना। अगर आपको थोड़ा सही से नहीं दिख रहा है तो वीडियो की क्वालिटी आप बढ़ा लीजिए, आपको साफ-साफ दिखने लगेगा। तो यहाँ प्लस पे क्लिक करेंगे, उसके बाद देखिए मीडिया, इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ से वीडियो, जो अभी हमने kinemaster से वीडियो को सेव किया था उसे यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। तो देखिए वो वीडियो यहाँ पे आ चुकी है। प्लस का बटन है, इस पर क्लिक करना है। ये सर्च वाले आइकन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर सर्च करना है glow, glow scan, ये आ चुका है। तो देखिए आ चुका है ये, इस पर क्लिक करेंगे। अब देखिए कुछ इस तरीके से दिखाई देगा आपको। तो आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर कलर ग्लो ये लिखा है, तो इस पर आपको सिंपल क्लिक कर देना है और यहाँ से कोई कलर ले लेंगे। तो स्टार्टिंग में मैं कौन सा रखूँ, रेड रखूँगा। तो इसको मैं घुमा के यहाँ ले आता हूँ और इसको यहीं रहने देता हूँ। और उसके बाद यहाँ से देखिए ग्लो, इस पर आके क्लिक कर देना है। तो मैं एक बार प्ले करके दिखाता हूँ आपको। अब देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, थोड़ा ये इंटेंसिटी इसको हम थोड़ा देखिए इस पर क्लिक करके ऊपर नीचे करेंगे ना, देखिए ये बढ़ेगा। देख रहे हैं ऊपर कलर का जो शाइनिंग है वो बढ़ रही है। तो इस तरीके से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैं फ़िलहाल यहाँ फोर रखूँगा और देखिए स्कैटरिंग इसको दबा के रखेंगे, फिर ऊपर नीचे करेंगे तो देखिए इस तरीके से बढ़ेगी। तो मैं फ़िलहाल इसकी मैं फाइव रखूँगा। रेडियस इसको दबा के रखेंगे, फिर ऊपर नीचे करेंगे, वन पॉइंट फाइव रखूँगा। अब आपको क्या करना है, अभी अभी जो कलर है ना वो रेड, अभी मेरा पूरे में सिर्फ रेड ही रेड है। glow वाले glow कलर इस पर क्लिक करना है। देखिए यहाँ पे प्लस का आइकन है, इस पर प्लस करेंगे और फिर से इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ से जो सा दूसरा कलर आपको चूज़ करना है वो कर लीजिए। तो मैं ये लाइट ग्रीन रखूँगा, उसके बाद glow पर फिर से क्लिक करेंगे तो देखिए मेरा ये ग्रीन हो गया। अब उसके बाद थोड़ा सा और आगे जाऊँगा, यहाँ पर फिर से आके एक प्लस का बटन करूँगा, फिर इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ से मैं ये वाला ले लेता हूँ। उसके बाद मैं glow पे क्लिक करेंगे। अब थोड़ा सा और आगे जाऊँगा, प्लस पे क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे करूँगा और उसके बाद दूसरा कलर ले लेता हूँ, ये पिंक ले लेता हूँ। उसके बाद glow पे क्लिक करेंगे। इस तरीके से मैं और भी ऐड कर लेता हूँ। अब मैं आपको शुरू से प्ले करके बताता हूँ। थोड़ा ये धीमा धीमा ज़रूर दिख रहा होगा आपको, लेकिन जब ये वीडियो बन जाएगी तो बहुत मस्त बनेगी, तब आपको एकदम स्मूथ वीडियो चलेगी। जैसे ये पूरा काम हो जाता है हमारा, उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है, ये बंद हो जाएगा। उसके बाद फिर से प्लस पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है रेन ड्रॉप। रेन देखिए ये आ रहा है, इस पर क्लिक करेंगे, ये रेन ड्रॉप पे क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पर जो हमारा रेन ड्रॉप जो बारिश वाला है वो आ चुका है। अब देखिए यहाँ से अगर स्ट्रेंथ इसको कम, इस पर क्लिक करके रखेंगे तो ये कम ज़्यादा होगी। देखिए देखिए पानी ज़्यादा आ गया, कम हो गया, ज़्यादा हो गया। इस तरीके से कम ज़्यादा पानी कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ से ब्लर, ब्लर पे आप ज़्यादा करोगे ना तो अक्षर देखिए कैसे बेकार दिख रहे हैं, तो इसलिए हम जीरो ही रखेंगे। और उसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये बंद हो गया। तुम्हारा पूरा काम हो चुका है। अब आपको क्या करना है, इसे एक्सपोर्ट कर लेना है। तो उसके लिए यहाँ पे देखिए एरो है, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ से ये देखिए प्ले वाला बटन, इस पर क्लिक करेंगे, ये एक्सपोर्ट हो रही है हमारी वीडियो। तो इसको थोड़ा टाइम लगेगा, तो वीडियो को फॉरवर्ड कर देते हैं। तो चलिए इस वीडियो को दिखाता हूँ आपको। तो देखिए कितनी स्मूथ चल रही है, आया ना मज़ा। तो दोस्तों ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और भी तरह की वीडियो डालता हूँ मैं, तो जाकर मेरी प्ले लिस्ट में चेक कर लीजिए।